Hello guys, आपका फिर से स्वागत है आज के हमारे नई वीडियो में। आज मैं आपके लिए नोट neet 2015 में आया हुआ क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कह रहा है question, if vector A cos omega t एक i cap plus sine omega t j cap and B vector cos omega t by two i cap plus sine omega two j cap are functions of time, then the value of t, t की वैल्यू बतानी है at which they are orthogonal to each other. जब भी ऑर्थोगोनल कहेगा इसका मतलब है कि जो दो वेक्टर हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, ठीक है, एक दूसरे से 90 डिग्री पर हैं। और ऑर्थोगोनल कहे ना जब भी, तो आप वेक्टर्स का निकालेंगे डॉट प्रोडक्ट। क्या निकालेंगे? डॉट प्रोडक्ट निकालना है हमें, मतलब हम ए वेक्टर और बी वेक्टर का निकालें डॉट प्रोडक्ट। तो यहाँ से सीधे लिखेंगे हम ए वेक्टर, पहले तो हम वैल्यू लिख देते हैं cos omega t i cap plus sine omega t j cap, और बी वेक्टर कितना दे रखा है आपको, cos omega t by two i cap sine omega t by two j cap, है ना। अब हमें निकालना क्या है, डॉट प्रोडक्ट इनका, तो A vector dot B vector, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, इनको लिख देते हैं cos omega t i cap sine omega t j cap dot cos omega t by two i cap plus sine omega two by j cap, ठीक है। अब अब क्या करोगे आप, इसका पहले इसमें मल्टीप्लाई करोगे फिर इसमें मल्टीप्लाई करोगे। अब देखो यहाँ पे ध्यान ध्यान देना थोड़ा सा, मैं वैसे डायरेक्ट भी कर सकता हूँ, इसका इसमें गुणा करेंगे तब तो वो वैल्यू आएगी, ठीक है, पर इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हो जाएगा जीरो, क्योंकि i cap dot j cap वो होता है जीरो। कितना होता है, जीरो। अब हम इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे पहले, फिर इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसका इसमें, इसका इसके साथ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमें दिखा है ए वेक्टर डॉट वेक्टर बी, पहले कॉस ओमेगा टी का करते हैं, cos omega t cos omega t by two i cap dot i cap plus cos omega t sine omega t by two i cap dot j cap plus, इसका इसमें करेंगे अब sine omega t cos omega t by two j cap dot i cap, ठीक। अब इसका इसमें करते हैं sine omega t sine omega t by two j cap dot j cap, ठीक। अब जिसमें और वाले जो दिखाई दे रहे हैं i dot j I dot j dot i, ये दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो। कितने हो जाएंगे, जीरो। तो ये वाले टर्म तो हट जाएंगे, एक ये वाला हट जाएगा, एक ये वाला हट जाएगा, बचेगा कौन सा, ये वाला और ये वाला।
तो A vector, A vector dot B vector क्या बचेगा यहाँ पे, cos omega t cos omega t by two plus यहाँ पे क्या बचेगा, sine omega t sine omega t by two. अब आपको एक फॉर्मूला याद आ रहा होगा, cos A cos A cos B plus sine A sine B. देखो अगर मैं इसको ए मान लूँ तो यहाँ पे भी ए, ये भी ए, अगर ओमेगा टी बाई टू को बाई टू को बी मान लूँ तो यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, ठीक है। तो ये इसको इससे कंपेयर कर लेंगे तो ये जो फॉर्मूला बनेगा हमारा वो बनेगा कॉस ए माइनस बी का। किसका बनेगा, कॉस ए माइनस बी का, ठीक। चलिए अब एक चीज़ और दे रखी है यहाँ पे, ऑर्थोगोनल टू ईच अदर, ठीक है। चलो अभी देखते हैं इसको, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये बन जाएगा हमारा cos A minus B, A हमने कितना माना था ओमेगा टी माइनस बी कितना ओमेगा टी बाई टू, ठीक है। अब ये दोनों वेक्टर कैसे दे रखे थे, ऑर्थोगोनल मतलब परपेंडिकुलर टू ईच अदर, ठीक है। तो जो हमारा डॉट प्रोडक्ट है वो कितना हो जाएगा यहाँ पे, जीरो हो जाएगा क्या नहीं, जीरो हो जाएगा, क्योंकि कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी आती है, जीरो। अगर मैं इसको खोल देता हूँ ए बी कॉस नाइन्टी, पहले A vector dot B vector is equal to A B cos ninety, क्योंकि ऑर्थोगोनल है तो थीटा कितना हो गया नाइन्टी, और A B cos cos ninety की value zero, A B into zero मतलब ओवरऑल कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये इधर से कितना कितना आएगा यहाँ पे, कॉस जीरो में, कॉस जीरो किसकी किसकी वैल्यू होती है, कॉस नाइन्टी की वैल्यू, या आप लिख सकते हो cos pi by two cos, अब इसका ले लेते हैं एलसीएम, ठीक है, two omega t minus omega t, तो यहाँ से कॉस से कॉस कैंसिल, तो यहाँ पे क्या बचेगा pi by two, pi by two बचेगा, और यहाँ पे कितना बचेगा omega two by omega t by two, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अब हमें इसमें फाइंड आउट क्या करना था, टी, तो हमारा बचा पाई बराबर ओमेगा टी, तो टी बराबर कितना आ जाएगा आपका पाई बाई ओमेगा, ठीक है। तो यही आपका फाइनल आंसर है। तो कैसी लगी आपको वीडियो, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तब तक के लिए take care and bye bye. और ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, इस स्पेस बन नहीं पा रहा था और इसमें ये थोड़ा सा ये गड़बड़ हो गया था, इस वजह से मैंने इसको दोबारा से लिख दिया। तो आप इसको मत चेप लेना, इसको मत उतार लेना मतलब, ठीक है। तो चलिए take care and bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।